मेरा मैं बिल्कुल आपकी रिस्पेक्ट करता हूँ सफिका सर मगर मेरे भाशन के बीच में सच्चा ही ये कि माई कॉफ हो जाता है मैं क्या करूं हो जाता है अब आपने देखा आपने देखा मैंने अयोधिया शब्द यूज किया और माई कॉफ हो गया तो तो अयोधिया ने राम की राम भगवान की जनम भूमी प्लीज ब्रदर ब्रदर राम भगवान की जनम भूमी ने बी जे पी को मेसिज दिया और ये आपके सामने मेसिज बेखे हुए है मैंने इनसे पूछा कल कॉफी पी इनसे मैंने पूछा बताईए मैंने पूछा कि बताईए ये हुआ क्या बी जे पी ने बी जे पी ने राम मंदर का इनागरेशन किया राम बोलने दीजे राम मंदर का इनागरेशन किया नाम बोलने के कोई जरुवत नहीं आप नहीं दे रहे हो मुझे बोलना है जो बोलना है मुझे नाम बोलने के कोई जरुवत नहीं मुझे जो बोलना है मैं बोलूँगा तो अयोदिया ने मेसेज दिया और मैंने इनसे पूछा कि हुआ क्या और इनका जवाब आया मैंने उन्से पूचा कि आपको कब पता लगा कि आप अयोधिया में जीत रहो और आपने कहा पहले दिन से मुझे पता था और मैंने कहा ये क्या हुआ उन्हें नहीं अखाल जी अयोधिया में एर्पोर्ट बना अयोधिया की जन्ता से जमी चीनी गई और आज तक उन्हें वहावजा नहीं मिला है उन्होंने कहा सभी बाद उन्होंने कहा कि अयोदिया में जो भी छोटे छोटे दुकानदार थे जो भी छोटी छोटी बिल्डिंग्स थी उन सारों को तोड़ कर गिरा दिया गया और उन लोगों को सड़क पर कर दिया गया इन्होंने ये भी कहा कि अयोदिया के इन्योगरेशन में अयोदिया की जन्ता को बहुत दुक हुआ क्योंकि इन्योगरेशन में अदानी जी थे, अम्बानी जी थे मगर अयोदिया का कोई नहीं था और ये कारण था कारण था कि अयोदिया की जनता में उनके दिल में नरेंद्र मोदी जी ने भाए डाल दिया उनकी जमीन ले ली उनके घर गिरा दिये और फिर अयोदिया के गरीब लोगों को किसानों को मजदूरों को मंदिर के inauguration तक नहीं जाने दिया मंदिर के inauguration छोड़ो उसके बाहर भी जाने दिया और इसी लिए अयोधिया की जंता ने सही message भेजा अच्छा इन्हों ने मुझे एक और बात बोली तीन बार इन्हों ने कहा